अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Syed Omar Farooq अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों आज के एपिसोड भी हर स्पेशल एपिसोड है। पिछले कुछ दिनों से वीडियो नहीं बनाई इसलिए कि कोई डिटेल्स एज सच सामने नहीं आ रही थी, बट ऐसे आपका टाइम ज़ाया करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है जब तक कोई कंफर्म न्यूज़ ना हो, कोई बेहतर चीज़ें ना हो सामने, तो उस वक्त तक वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। बट आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा कंप्लीटली देख लीजिएगा। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर अभी क्लिक कर लें। जी तो दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह ताला से दुआ है कि जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं और Hajj 2024 में इंटरेस्टेड हैं, फॉर्म जमा करवाएँ, अल्लाह ताला उनको साथ खैरियत के साथ एक मकबूल हज की सादत नसीब फरमाएँ और वो खैरियत के साथ जाएँ और खैरियत के साथ वापस आएँ और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान और सऊदी गवर्नमेंट के दरमियान जनाब Hajj 2024 का मुआहिदा जो है वो तय पा गया है, क्योंकि आज से हज कॉन्फ्रेंस जो है जद्दा में स्टार्ट हो रही है और हमारे वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर जो हैं अनीक अहमद साहब वो इस वक्त जद्दा में मौजूद हैं और ये कॉन्फ्रेंस अभी कुछ देर पहले ही स्टार्ट हो चुकी है और ये चार रोज़ा कॉन्फ्रेंस है, ग्यारह तारीख़ तक रहेगी। इसकी जो जो डिटेल्स होंगी वो मैं रोज़ रोज़ आपको बताता चलूँगा, कदम ब कदम आपको मैं आगाह करूँगा कि इसमें क्या फ़ैसले हो रहे हैं, इसमें बहुत से आपकी भलाई के फ़ैसले होंगे। तो इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ जो ये जो मुआहिदा हुआ है उसमें पाकिस्तान को बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ दी गई हैं और उन्होंने सऊदी गवर्नमेंट ने ये कहा है कि हम पाकिस्तानी हुज्जाज कराम को Hajj 2024 में मिना में स्पेशल जगह देंगे और वहाँ पे इंतज़ाम इस दफ़ा हम मज़ीद बेहतर करेंगे। जो पिछली दफ़ा लोगों की शिकायत थी कि खाने का मसला था, सोने का मसला था, बिस्तर नहीं थे सही, वॉशरूम का मसला था, तो वो वो ये बात अभी तक तो ये कह रहे हैं कि हम उसको इम्प्रूव करेंगे। अल्लाह ताला से अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इसको इम्प्रूव भी करें और लोगों के लिए मज़ीद आसानियाँ फरमाएँ। इसके अलावा जनाब ये भी कहा गया है कि उसमें रेट्स भी कम होंगे, तो इसकी वजह से आप लोगों का हज जो है वो मज़ीद थोड़ा सा कुछ सस्ता होने के इम्कानात मौजूद हैं। मज़ीद ये कि जनाब कुछ पाकिस्तानी हुकूमत ने इकदाम किया है Hajj ट्रेनिंग से मुतालिक, तो उसका जो फॉर्म है वो मैं नीचे ना डिस्क्रिप्शन में नीचे आप क्लिक करेंगे तो उस पर फॉर्म का लिंक आ जाएगा। तो अगर आप हज कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आप दोनों ही उस फॉर्म को फिल करके अपना टेस्ट स्कोर कर सकते हैं कि पंद्रह सवाल सवालात होंगे, हर सवाल के दस नंबर हैं, तो आप उसका टेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं कि यार मुझे कितना एक हज के बारे में नॉलेज है। तो आपने एक तो बेहतर काम यही है, हुकूमत बार बार कह रही है कि आप हज के बारे में इंफॉर्मेशन लेके जाएं, ये नहीं कि हम वहाँ जाएंगे तो सब कुछ पता चल जाएगा, जैसे लोग कर रहे होंगे हम वैसे ही कर लेंगे। तो अगर कोई खुदा न खास्ता अल्लाह रहम करे कोई गलत भी कर रहा हो तो आप भी गलत ना काम करना शुरू कर दें। तो अपनी इन्फॉर्मेशन यहीं से ही ठीक करके लेके जाएँ ताकि आपको आगे आगे जाकर कोई मुश्किलात या परेशानियों का सामना ना करना पड़े। वो फॉर्म का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगा, उसमें सवालात दिए हैं पंद्रह और उसमें चार यानी कि एम सी क्यूज़ टाइप होगा, उसमें चार ऑप्शंस होंगी, चार में से आपको एक सेलेक्ट करेंगे, जो आप सेलेक्ट करते चले जाएंगे तो वो आपके नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चंस आते जाएंगे, सवालात आते जाएंगे और उसमें आपके मार्क्स पता लगते जाएंगे। जो ठीक आंसर होंगे, सवालात होंगे, उनका उनको ग्रीन कर दिया जाएगा, जो गलत होंगे उसको रेड कर दिया जाएगा। तो उसमें फिर आप देख लें कि आप डेढ़ सौ नंबर में से कितने नंबर ले सकते हैं। इसके अलावा मेरी स्क्रीन पर इस वक्त कुछ डिटेल्स हैं जो पाकिस्तानी मिनिस्ट्री ने बताई हैं कि आपने कौन कौन से काम हज पे जाते हुए करते रहने हैं। तो मैं वन बाय वन वो मैं आपको बता देता हूँ। जनाब, रोज़ाना हल्की फुल्की वर्जिश करें, हर वक्त बावज़ू रहें, वॉक करें, कम अज़ कम पाँच किलोमीटर रोज़ाना नंगे पाँव चलने की आदत डालें, खाना मुनासिब खाने की आदत डालें, चुप रहने की और कम बातें करने की आदत डालें, मोबाइल पर हर वक्त टाइम ज़ाया ना करने की आदत डालें, ज़्यादा देर ज़मीन पर बैठने की आदत डालें, बग़ैर टेक लगाए बैठने की आदत डालें, धूप में चलने की आदत डालें, ज़्यादा देर खड़े रहने की आदत डालें, ज़्यादा ज़्यादा देर तक कुरान पाक पढ़ने की आदत डालें, ज़्यादा देर ज़िक्र करने की आदत डालें, सुबह शाम के अज़कार पढ़ने की आदत डालें, सुबह शाम के वक्त पढ़ी जाने वाली वर्जिश यानी कि सूरतें पढ़ने की आदत डालें, दूसरों की मदद करने की आदत डालें, एहराम की चादरें पहनने की आदत डालें, निगाहें झुका कर रखने की आदत डालें, दरूद शरीफ का विर्द करने की आदत डालें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबी पढ़ने की आदत डालें, तस्बीह डिजिटल काउंटर की आदत डालें, मोबाइल फ़ोन व्हाट्सएप पर रखने कम यानी कि उस पर आदत डालें, कम काम करने की आदत डालें, रोशनी में सोने की आदत डालें, खुसूसी रोटी नान खाने की आदत डालें, ख़िलाफ़ ख़िलाफ़ तबीयत अमूर पर यानी कि इन पे अगर कोई बात ऐसी हो जाए तो उस पर बर्दाश्त करने की आदत डालें। तो ये तमाम चीज़ें हैं जिनको सफ़ा मरवा में पढ़ने वाली दुआओं की याद करें और हज से मुतालिक कुरानी आयात और उनका मफ़हूम याद कर लें। इसके अलावा नमाज़ पढ़ने वाली कुछ लंबी सूरतें याद कर लें, नमाज़ तहज्जुद पढ़ने की आदत डालें। ये तमाम चीज़ें हैं जो हमें मेरे ख्याल में तमाम मुसलमानों को पता होनी चाहिए। इन तमाम डिटेल्स को आप पढ़ लीजिएगा, जो मैंने बातें बताई इनको नोट कर लें ताकि आपको हज पे जाने में आसानी हो। आज की वीडियो में इतना ही कहना था। चैनल पर करने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हज पे जाए तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।